नए शिक्षा सत्र को शुरू हुए अभी एक महा भी नहीं हुआ है और शिक्षकों पर निर्वाचन कारे का बोश डाल दिया गया। इंदोर जिले के बेटमा नगर के कई शिक्षकों की ड्यूटी निर्वाचन कारे में लगाए जाने से नाराज शिक्षकों ने शासन से आदेस वापस लेने की मांग को लेकर ग्यापन दिया। किया गया है जिसमें शाला सिद्धी दक्षता संवर्धन जैसे कई कारे होते हैं और वैसे भी यह कार्य बी लो द्वारा अच्छे से किया जा सकता है तो ऐसे में हम गेर शेक्षण कारे कैसे करेंगे बेटमा से राजेंदर सूर्यवन्शी की रिपोर्ट हमारी जो नगर प कि लोग के शुकुर दे आन्मी जगों पर तो उनी वही बेटमा में यसा हुआ है कि हम लोग के लगाए गई है जो सिक्षक लोग है और शिक्षा में हम अभी लगे हुए है अभी वर्तमान में आया हमारे श्कुलों में प्रवेस भी चल रहे हैं प्रवेस कारी से बादित ह हो रहा है और यह काम हमें करना पड़ेगा तो हमें अन्यत्र स्कुल से जाना पड़ेगा जो कि हमारी बच्चों के साथ भी अभी चुठारमीक सिक्षा भी सुरी स्टाट हुई है और अभी से नामंकन में भी असुईदा होगी इस से हमारा निवेदने की मोह दो हमारी जो इस कारे से हमें मुक्त करें और जो वर्तमान में जो बेलो इस कारे को कर रहे हैं वही कारी इसके वही करें जगा अच्छा होगा आपका नाम और पत बता दीजी अशुप चुहान मादुनिक सिक्षक बेटने के लिए बहुत सारे टीचर्स की ड्यूटी लगाई गई जबक पांस टीचर्स और पांचोगी ड्यूटी लगाई गई है से सभी स्क्रीड के ही कंडिशन है कि अधिक हमारी ड्यूटी नगर पंचायत से लगाई गई है तो इसले हम नगर पंचायत में और यह काम जबकि जो नमावुली प्रकास्थन का कार्य यह बेलो को करना चाहिए ल तो यह समस्या लेकर हम सब यहां पर उपस्तित होगा है अब क्या करेंगे आप इसके लिए हम ने निर्णे लिया है कि हम कल देपलपूर हुआ। श्लो में भी इडियूमें कारे चल रहे है और वह कारी कि प्रिशक के निर्वाचन कारे में लगाए गई घौर इससे हमारे स्कुल का बहुत नुखसान हो रहा है वर हम यह चाहते हैं कि यह कारेे जो कूरूमें विरान सभा दया के बैढ़न दो कारे कर रहे थे वोनी की वापिस इसमें लगाई जाए और हमें बच्छों का जो नुक्सान हो रहा है वो नुक्सान नहीं होगा आपका नाम उत्पत्पत्पत्पनी परमार मार्मी की तेहले बेटने होगा